हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है, photoshop में आप halftone lines में आप कैसे बना सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो अभी मैं क्या करता हूँ, एक इमेज ओपन कर लेता हूँ। एम्प्टी स्पेस पे आप माउस डबल क्लिक करो, एक इमेज लेता हूँ मैं। इस इमेज को ले लिया मैंने। सो एक इमेज लेने के बाद अभी मुझे क्या करना है, इधर नंबर ऑफ स्ट्रिप्स बनाना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, CorelDRAW में आता हूँ। अगर चाहे तो आप illustrator में भी बना सकते हैं। अभी के लिए क्या है, इधर CorelDRAW में आता हूँ। अभी क्या है, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके इधर क्या है क्लिक करके इसे ड्रैग किया मैंने, एक स्ट्रिप लिया मैंने। तो अभी इसका जो साइज़ है इसको क्या करता हूँ, एक वन एटी बाय हाँ टू एम एम देता हूँ। हाइट क्या है इसका टू एम एम दिया मैंने। अभी इसको एंटर करता हूँ। एंटर करके इसको क्या है, एक ब्लैक कलर दे दिया मैंने। सो ब्लैक कलर देने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इधर थोड़ा ऊपर लिया मैंने। लेने के बाद इसको क्या है कॉपी पेस्ट करना है आपको। कॉपी पेस्ट किया तो देखो अभी ये दो ऑब्जेक्ट है इधर। तो एक बार मैं डीसेलेक्ट करता हूँ इसको। डीसेलेक्ट करने के बाद इधर क्या है, आपको नर्ज डिस्टेंस करके आपको दिख रहा है। इधर ये वन एम एम है, इसको क्या है टू हंड्रेड एम एम देता हूँ। टू हंड्रेड एम एम दे के एंटर दिया मैंने। अभी इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट रखते हुए कीबोर्ड में जो डाउन एरो है इसको प्रेस करता हूँ। तो देखो अभी जो हमने कॉपी पेस्ट किया था वो क्या है इधर नीचे आ गया। इतना होने के बाद अभी मुझे क्या है बीच में नंबर ऑफ स्टेप्स को क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर ब्लेंड टूल में आता हूँ। ये क्या है, शैडो टूल के अंदर क्या है, इधर ब्लेंड टूल है। ब्लेंड टूल को सिलेक्ट करके इधर क्लिक करके इसे ड्रैग करता हूँ। जैसे ही इधर स्नैप होता है, जैसे ही स्नैप होता है तभी आपको क्लिक को छोड़ना है। देखो अभी ऐसे स्टेप्स आ गए। तो इसको आप क्या है इधर इंक्रीज कर सकते हैं ऐसे। सो अभी के लिए इसको क्या है डायरेक्ट मैं एक सिक्सटी स्टेप्स देता हूँ। सिक्सटी स्टेप्स दिया मैंने। स्टेप देने के बाद आपको क्या करना है, इसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फाइल में आता हूँ। फाइल में आके एक्सपोर्ट में आना है। एक्सपोर्ट में आने के बाद अभी इधर क्या है फाइल नेम देता हूँ। इधर क्या है लाइंस करके दिया मैंने, लाइंस करके देता हूँ। और जो फॉर्मेट है इसको क्या है पीएसडी में आपको सेव करना है, यानी photoshop डॉक्यूमेंट है, पीएसडी फॉर्मेट में आपको सेव करना है। अभी सिलेक्टेड ओनली इधर रखा है, जो भी सिलेक्टेड है उतना ही एक्सपोर्ट होता है। तो अभी इसको एक्सपोर्ट बोलता हूँ। एक्सपोर्ट बोलने के बाद आपको क्या करना है, इधर रेजोल्यूशन देखो थ्री हंड्रेड रखा है मैंने। और इधर क्या है, इधर है ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड है, इसको रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बैकग्राउंड में वाइट आ जाता है, तो इसको ट्रांसपेरेंट रखना है। इसको, इसको ट्रांसपेरेंट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है फाइल है, अभी एक्सपोर्ट हो गया है। अभी फिर से क्या है photoshop में आता हूँ। इधर क्या है photoshop में आया मैं। सो photoshop में आने के बाद आपको क्या करना है, उस फाइल को ओपन करना है।
अभी क्या है, इधर लाइंस करके इसको डबल क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये लाइंस ओपन हो गया। अभी अभी इसको होल्ड करके ड्रैग करता हूँ, इसे ड्रैग करके इस फाइल के ऊपर आता हूँ तो ये फाइल ओपन हो गया। अभी इधर ड्रॉप कर दो ये, तो देखो अभी लाइंस इधर आ गए। तो इस कॉर्नर को ऐसे लेके आता हूँ तो देखो अभी ऐसे जैसे ही कॉर्नर में आ रहे हैं स्नैप हो रहा है। वो स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप को एक्टिव रखा है, इसलिए स्नैप हो रहा है। एक बार आप इसको क्या है कंट्रोल टी करो, देखो अभी ऐसे इधर तक लेता हूँ। अगर चाहे तो इसको आप यहाँ तक ऐसे स्ट्रेच भी कर सकते हैं। अभी इसको एंटर देता हूँ। एंटर देने के बाद अभी देखो इस लाइंस को मुझे क्या करना है, ब्लर करना है। इन लाइंस को मुझे ब्लर करना है तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिल्टर में आता हूँ। फिल्टर में आके ब्लर, गेजियन ब्लर करके है, इधर आता हूँ। इसमें आने के बाद देखो अभी ये ब्लर हो गया अभी। सो अभी समझो ये नाइन पिक्सल्स है, इसमें कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए क्या है एट और नाइन दे दो आप। तो इतना दिया मैंने, इतना देने के बाद ओके बोलता हूँ। सो अभी देखो ये लाइन क्या है, ऐसे ब्लर हुआ है। ब्लर होने के बाद अभी आपको क्या करना है, विंडोज़ में आना है। विंडोज़ में आके आपको क्या करना है, एडजस्टमेंट्स करके है, इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी एक डॉकर आ गया। सो इसमें क्या है, ये नंबर ऑफ एडजस्टमेंट्स है इधर। तो ये एक बार मैं इसमें क्या करता हूँ, इधर लेवल्स में क्लिक करता हूँ। ये क्या है, लेवल्स है, इसको क्लिक किया मैंने। जैसे ही ये ऑप्शन आता है आपका जो लेयर प्रॉपर्टीज़ रहता है, जैसे अभी एफ सेवन प्रेस करता हूँ तो लेयर प्रॉपर्टीज़ आ गया। तो देखो अभी ये इधर मास्क क्रिएट हुआ है। अभी इसको क्या है, थोड़ा ऐसे इस पॉइंट को क्या है लेफ्ट की तरफ लेता हूँ तो देखो अभी इमेज क्या है थोड़ा कॉन्ट्रास्ट बन रहा है। थोड़ा जूम किया मैंने और थोड़ा जूम कर लेता हूँ तो देखो अभी ये क्या है, ऐसे कॉन्ट्रास्ट बनता है। सो इसको थोड़ा कॉन्ट्रास्ट किया मैंने। अभी इस पॉइंट को ऐसे राइट में लेता हूँ तो डार्क भी बन रहा है, थोड़ा डार्क भी करता हूँ। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर कर्व्स में आता हूँ। ये क्या है, कर्व्स है। कर्व्स में आया मैंने। कर्व्स में आने के बाद अभी इसमें कुछ चेंजेस करो या ना करो, पहले क्या है वैसे ही एक मास्क आ गया, अभी बाद में इसमें चेंजेस करेंगे। सो अभी इसको क्या है ऐसे ही क्लोज़ कर देता हूँ। अभी नेक्स्ट आपको क्या करना है, इधर थ्रेशोल्ड करके है, इसको क्लिक करता हूँ। इधर आके क्लिक करता हूँ तो देखो अभी जैसे ही थ्रेशोल्ड में मैंने क्लिक किया तो ये क्या है ऐसे एक ब्लैक एंड वाइट बन गया। अभी अभी इसको क्या है क्लोज करता हूँ, देखो अभी ऐसे ये ब्लैक एंड वाइट आपको दिख रहा है। इसको आप डिस्टेंस कम ज़्यादा करके ऐसे आप सेट कर सकते हैं। तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, थ्रेशोल्ड को इतना रखता हूँ। रखने के बाद हर एक स्टेप को आप अल्टर कर सकते हैं। सो अभी देखो इस कर्व में आता हूँ। कर्व में आने के बाद अभी इसको क्या ऐसे डिस्टेंस आप इधर कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो देखो अभी ऐसा आ रहा है। सो इस पॉइंट को क्या ऐसे नीचे लाता हूँ तो देखो भी इस तरह क्या है वेरी कर सकते हैं आप। सो ये आपको समझ में आ रहा है। सो इतना लेता हूँ। इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है, इतना लिया मैंने।
ये आपको समझ में आ रहा है। अभी समझो इसमें देखो थोड़ा अगर आपको नॉइज़ दिख रहा है, अभी देखो इधर क्या है, थोड़ा नॉइज़ वगैरह आपको दिख रहा है, तो इस लाइन को, इस लाइन जो लेयर है इस लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, फिर से एक बार फिल्टर में आके ब्लर में आना है। ब्लर में आके गेशियन ब्लर में आना है। आप इधर क्या है इसको कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। देखो अभी अभी बहुत क्लियर आपको ये दिख रहा है। सो इस तरह आप सेट कर सकते हैं। सो देखो अभी इतना रखता हूँ मैं, इतना रख के इसको क्या है ओके बोल देता हूँ। सो ओके बोल दिया मैंने। अभी क्या है इधर है, फिर से इधर क्या है लेवल्स में आता हूँ। लेवल्स में आके आपको जितना एडजस्टमेंट करना है उतना एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ रहा है। अगर आप चाहे तो जो लाइंस आपने बनाया हुआ है उसको एंगल भी आप दे सकते हैं। अभी देखो इसको क्लोज़ करता हूँ मैं, इसको भी क्लोज़ कर लेता हूँ। अभी इसमें आपको क्या करना है, जो लाइन लेयर है एफ सेवन प्रेस करो आप, जो लाइंस का लेयर है इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके फिर से एफ सेवन प्रेस करो आप तो हिडन हो जाता है। तो अभी इसको कंट्रोल टी बोलता हूँ तो सिलेक्ट हुआ। एक बार आप कर्सर बाहर लेके आओ तो देखो अभी एक कर्व जैसा आपको दिख रहा है। अभी इसको होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी इसका एंगल भी आप इधर दे सकते हैं। देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। सो देखो ऐसे क्या है एंगल आप ऐसे चेंज कर सकते हैं। सो बहुत ही अच्छा इफेक्ट ये आता है। सो अभी के लिए ऐसे ही स्ट्रेट में रखता हूँ मैं। सो इतना एंगल दिया मैंने। सो इतना देने के बाद अभी इसको क्या है एंटर दे देंगे तो ये ऐसा आ जाता है। अभी समझो इसी में कुछ आपको और चेंजेस करना है तो आप क्या कर सकते हैं, एफ सेवन प्रेस करना है आपको। तो देखो अभी ये लेयर प्रॉपर्टीज़ आ गया। अभी जो इमेज है इसको हिडन करता हूँ तो देखो अभी इमेज क्या है हिडन हो गया। ओके, और इधर आपने एंगल दिया था, अगर आपको स्ट्रेट करना है तो आप क्या है इसको इस लेयर को सिलेक्ट रखते हुए कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद ऐसे रोटेट करना है आपको। अभी देखो ये स्ट्रेट में आ गया, एक बार एंटर देता हूँ तो ये क्या है डिसलेक्ट हो गया। अभी अभी इसमें क्या है कस्टम शेप में आता हूँ। ये क्या है इधर कस्टम शेप्स है। कस्टम शेप में आने के बाद आप इधर क्या है बहुत सारे शेप्स हैं, आप कौन सा भी शेप आप ले सकते हैं। अभी के लिए क्या है इसको शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो भी एक शेप आ गया। इस शेप को मुझे क्या करना है अभी ब्लर करना है। ब्लर करने से पहले आपको इसको क्या है रास्टराइज करना पड़ेगा। अभी देखो इस ऑब्जेक्ट को मुझे क्या करना है रास्टराइज करना है। रास्टराइज करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ लेयर में आता हूँ। लेयर में आके इसको क्या है रास्टराइज शेप करके है इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से देखो ये क्या होता है ऐसे ये ऑब्जेक्ट हो गया। अभी ऑब्जेक्ट होने के बाद अभी इसको क्या है फिल्टर में आता हूँ। फिल्टर में आके ब्लर करता हूँ, गेशियन ब्लर में आता हूँ मैं, आके इसको क्या है थोड़ा ब्लर कर लेता हूँ। आपको जितना चाहिए उतना आप ब्लर कर सकते हैं। सो अभी थोड़ा मीडियम रखता हूँ मैं, इतना रखते हुए अभी इसको ओके बोलता हूँ। अभी ये क्या है लेयर है, ये फिल्टर्स के नीचे है। अभी अभी इन लाइंस के नीचे मुझे लेना है तो इसके लिए क्या है कंट्रोल स्क्वायर ओपन ब्रैकेट आप प्रेस करो तो देखो अभी ऐसे लेयर नीचे आ गया।
इस तरह क्या है अलग अलग शेप्स आप बना के ऐसे क्रिएटिव वर्क आप कर सकते हैं। अभी क्या है, ये जो ऊपर लाइन का जो लेयर है इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, मूव टूल से इसको क्या ऐसे मूवमेंट करता हूँ तो देखो भी ऐसे आप मूवमेंट कर सकते हैं। इवन आप फॉन्ट्स में भी ऐसा क्रिएट कर सकते हैं। अभी चाहे तो इसको क्या है कंट्रोल टी रखते हुए अब इसका एंगल भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे जैसे हम एंगल चेंज करेंगे तो देखो भी ऐसा अलग डिज़ाइन आपको दिखता है। ये आपको समझ में आ गया। इस तरह क्या है Halftone आप लाइंस में क्रिएट कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अगर समझो आपको पहले का इमेज आपको देखना है तो इसको आप क्या करो, ये जो शेप हमने बनाया था पहले इसको हिडन कर लेता हूँ। हिडन करके इस इमेज को एक्टिव करता हूँ तो देखो भी ये पहले का इमेज आ गया। अभी इसको क्या है, लाइंस जो हमने लिया था इसको सिलेक्ट रखते हुए कंट्रोल टी बोलता हूँ। कंट्रोल टी बोलने के बाद ऐसे इसको एंगल देता हूँ तो देखो भी ऐसे स्ट्रेट में आ गया ये। अभी इसको क्या है एंटर देता हूँ तो डी सेलेक्ट हो गया। इस तरह क्या है आप Halftone lines में क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।